आज हम Pahadi Aloo ke gutke बनाएँगे। ये recipe बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो इसके लिए हमें पोटैटोज़ की ज़रूरत है। यहाँ पे मैंने छोटे वाले आलू का इस्तेमाल किया है और इन्हें अच्छे से पानी से धो के और कुकर में इन्हें बॉईल कर लेंगे। दूसरी तरफ हमें मसाला तैयार करना है, तो मैंने इसमें डाला है खड़ा धनिया, जीरा और एक छोटा टुकड़ा अदरक का डाला है और इसके अंदर मैंने डाली है दो हरी मिर्च, इस तरह से तोड़ के उसे भी डाल दिया है। और जो धनिया होती है, धनिया की जो पीछे की स्टीम होती है डंडी, उसको मैंने इसमें डाला है। और अब इन सबको अच्छे से इस तरह से खलबट्टे में कूट के पीस लेंगे। आप चाहे तो मिक्सी में भी इसे पीस सकते हैं, लेकिन इस तरह से पीसने में इसका टेस्ट दूसरा ही आता है। और अब ये पिस चुका है और अब हम इसके अंदर डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करके इस सारे मिक्सचर को आपस में मिलाना है। अब इस तरह से मिलाते हुए थोड़ी देर इस तरह से मिलाएँगे तो हमारे मसाला बनके रेडी हो जाएगा। इसी को हमें आलू में डालना है और जो इस पर एक्स्ट्रा मसाला लगा है उस तरह उसे एक स्पून की हेल्प से निकाल देंगे। उसके बाद हमारे जो बॉईल किए हुए आलू थे मैंने उसे छील लिया है और छीलने के बाद अब हम इन्हें छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। बहुत छोटे नहीं करने, मीडियम साइज़ के पीसेस में इन्हें कट कर लें। गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा के उसमें दो बड़े चम्मच मैंने तेल डाला है। अब उसमें डाला है जीरा, थोड़ी सी डाली है राई और थोड़ी सी इसमें डाली है हींग। इन तीनों को चटकने देंगे और जब ये तीनों थोड़े से चटक जाएँगे यानी थोड़े से भुन जाएँगे तो उसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे अपना मसाला जो अभी हमने पीसा था। इस मसाले को इसमें डाल के इसे अच्छे से एक दो मिनट के लिए तेल के अंदर फ्राई करेंगे। मसाला पकना ज़रूरी है, अदरवाइज़ कच्चे मसाले का फ्लेवर आएगा। तो इसको जब ये मसाला अच्छे से तेल में भुन जाएगा तब हम इसमें अपने उबले और कटे हुए आलू डाल देंगे और इसको भी अच्छे से इस तरह उलटते पलटते हुए ऐसे ही चलाना है ताकि सारे आलू पे मसाले की कोटिंग अच्छे से हो जाए। गैस का फ्लेम हाई ही रखें क्योंकि मसाले जब अच्छे से मसालों में आलू भुन जाते हैं तो ज़्यादा अच्छा लगता है। अब इसमें डाल दें स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालें। वैसे इसमें धनिया ज़्यादा ही अच्छा लगता है तो जैसा आपको सही लगे उस हिसाब से डालें। और इन सबको भी आपस में इस तरह से चलाते हुए आपस में मिक्स कर लें और थोड़ी देर तक इसे इसी तरह भूंजें। और उसके बाद ये देखिए हमारे Pahadi Aloo ke gutke बन के रेडी हैं। इसे चाय के साथ खाइए, ऐसे ही खाइए, ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो आपको ये recipe कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। और तब तक के लिए बाय एंड thank you.